Hello friends, welcome back to my channel, मैं हूँ विशाल और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी pen drive को bootable pen drive कैसे बनाएंगे अगर काईस आप अपने computer system में विंडो को install करना चाहते हैं खुद से तो उसके लिए आपको एक bootable pen drive बनानी होती है और bootable pen drive हम कैसे बनाएंगे इसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो गाइस मैं यहाँ पर आपको Windows 11 की bootable pen drive बना के दिखाऊंगा तो चलिए गाइस वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले गाइस Windows 11 की bootable pen drive बनाने के लिए सबसे पहले आपको Windows 11 की iOS 5 फाइल को डाउनलोड करना होगा इसके लिए आपको अपना Chrome browser open करना है यहाँ से और यहाँ पर हम Google पर सर्च कर लेंगे Windows 11 iOS 5 फाइल ठीक है तो मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ मैंने यहाँ पर टाइप कर लिया है उसके बाद आपको enterprise करना है उसके बाद कैसे यहाँ पर आपको first link दिख रही होगी Microsoft.com के ठीक है तो आपको इस link को open कर लेना है मैं इसे open कर लेता हूँ और उसके बाद कैसे यहाँ पर website open हो जाएगी उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है यहाँ पर नीचे आएंगे हम तो यहाँ पर हम choose one पर click करेंगे और यहाँ पर हम language select कर लेंगे तो यहाँ पर हम English international को select कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर confirm पर click कर देंगे ठीक है उसके बाद guys यहाँ पर 64 bit download का option आ जाएगा आपको simply यहाँ पर download पर click करना है और उसके बाद जो आपकी विंडो 11 की ISO file है वो यहाँ पर download होने लगीगी जैसे कि आपको यहाँ पर देख रहा है तो guys मैंने इस file को already download किया हुआ है तो इसलिए मैं इसे download नहीं करूँगा मैंने बस आपको इसका process बता दिया है कि आप Windows 11 की ISO file को कैसे download करेंगे तो फिलाल के लिए मैं इसे कर देता हूँ close यहाँ पर मैं cancel कर देता हूँ इसको और यहाँ से इसे भी मैं cancel कर देता हूँ तो आपको यहाँ पर देख रहा होगा इसकी file size भी आपको यहाँ पर देख र file download हो जाती है Windows 11 की उसके बाद guys आपको एक software download करना होगा उसे कैसे download करेंगे चलिए जानते हैं यहाँ पर वापस हम Chrome browser को open कर लेंगे और यहाँ पर हम Google में search कर देंगे रूफ फर्स ठीक है आर यू एफ यू एस ठीक है उसके बाद enterprise करेंगे उसके बाद guys यहाँ पर first link आपको दिख जाएगी इसको आपको open कर लेना है यहाँ से और यहाँ पर यह website open हो जाएगी और उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आना है और यहाँ पर आपको इसने download कर लेना है ठीक है आपको simply click करना है उसके बाद यह download हो जाएगा इस एड को close कर देते हैं इस एड को तो guys ठीक है यहाँ पर हमारे software है वो download हो चुका है ठीक है अब हमें क्या करना है यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और show in folder पर आएंगे ठीक है तो guys यहाँ पर हमारा software भी 16GB होना चाहिए आप 8GB की pen drive में भी बूटेबल बना सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर recommend करूँगा कि आप कम से कम 16GB की pen drive को use करें ठीक है तो यहाँ पर insert कर लेंगे मैं इसे minimize कर देता हूं इसे में close कर देता हूं और यहाँ पर this PC open करते हैं और यहाँ पर मैं आपको दिखा दे show Scripture open का लिए अपको इसे राइट खले करना है अपनी pen drive इसे बाद यहाँ पर format का option आपको दिख जाएगा format करेंगे और उसके बाद यहां पर start format कर देंगे ठीक है और उसके बाद यहाँ पर ok कर देंगे तो उसके बाद जो आपकी pen drive है वह पूरी तरिके से format हो जाएगी ठी यहां पर हमारी format complete हो चुकिए आप देख सकते हैं formatting format complete ठीक है इसे okay कर देंगे और उसे यहां से हम close कर देंगे यहां पर हमने अपनी pen drive भी लगा लिए है उसके बाद हम यहां पर download पर आएंगे यहां पर जो हमने अपना software download किया है रूफस का इसे आपको install करना है इस पर राइट क्लिक करेंगे यहां पर राइट क्लिक करके run as administrator कर देंगे ठीक है उसके बाद yes करेंगे तो यहां पर आपको दिख रहा होगा रूफस का interface यहां पर open हो चुका है यहां पर हमारी pen drive भी आ चुकिए आप देख सकते हैं device pen drive automatic इसन drive में अपर है विंडोस 11 और यहां पर यहां पर हमारी आयोस ओफाइल ठीक है उसके बाद open कर देंगे उसके बाद कैसे यहां पर जो हमारी आयोस ओफाइल है वह यहां पर आ चुकी है और उसके बाद गएस यहां पर आपको नीचे दिख रहा होगा partition scheme तो यहां पर आपको देख लेना है आपके computer की जो partition scheme है वो GPT है या फिर MBR है ठीक है, तो यहाँ पर दो options दिए गए है, GPT और MBR, जहाँ पर आपको अपनी partition scheme को कैसे चेक करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ, जहाँ आपको disk PC पर right click करना है, manage पर जाना है, तो guys, यहाँ पर computer management का option open हो चुका ह उसके बाद आपको यहाँ पर disk management पर आना है, और उसके बाद guys, आपके computer system में जो भी hard drive लगी है, वो आपको यहाँ पर show कर दी जाएगी, ठीक है, उसके बाद guys, यहाँ पर disk पर right click करना है, और उसके बाद properties पर जाना है, और यहाँ पर आपको देख रहा होगा journal policy volume ठीक है, तो यहाँ पर volumes पर आपको click करना है, और उसके बाद guys, यहाँ पर आपको partition style देख जाएगी, तो guys, मेरा जो यहाँ पर partition style है, वो यहाँ पर MBR हो सकता है, कि आपके computer का GPT हो, तो वो यहाँ पर आपको देख जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आप check कर सकते हैं, तो मेरी MBR है, तो मैं वहाँ पर MBR select करूँगा, मैं इसे close कर देता हूँ, और उसके बाद यहाँ पर partition scheme में हम select कर लेंगे, MBR आप check कर लीजेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, उसके बाद guys, यहाँ पर आपको simply start पर click कर देना है, तो यहाँ पर start पर click करेंगे और यहाँ पर OK कर देंगे, उसके बाद guys, यहाँ पर आपकी pen drive है, वो यहाँ पर bootable होना शुरू हो जाएगी, यहाँ पर guys, हमें time लग सकता है, 20-25 minute का, depend करता है कि आपके computer की performance कैसी है, उसी के according guys, यहाँ पर आपको time लगता है, अगर आपके computer की performance अच्छी है, आपका computer बह 100% हमारी यहाँ पर pen drive bootable हो चुकी है, आपको देख रहा होगा है यहाँ पर, यहाँ थोड़ा solve it कर लेते हैं, 100% होने देते हैं, तो guys, यहाँ पर complete हो चुका है, आप देख सकते हैं, यहाँ पर almost complete ही हो चुका है, और यहाँ पर ready का option आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, तो आपकी जो pen drive है, अब वो यहाँ पर पूरी तरह से bootable बन चुकी है, अब आप किसी भी computer में इस pen drive के जरीए आप window 11 को install कर सकते हैं, ठीक है, तो अभी मैं आपको अपनी pen drive को दिखा देता हूँ, तो guys, मैं आप इसे कर देता हूँ close, और उसके बाद मैं आपे this PC को open करता हूँ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारी जो pen drive है, वो यहाँ पर bootable हो चुकी है, यहाँ पर इसने इतना space ले लिया है, मेरी pen drive का, तो यह हमारी pen drive है, वो completely bootable हो चुकी है, तो guys, इसके बाद आप इस pen drive के जरीए आप किसी भी computer में विंडो 11 को install कर सकते हैं, तो I hope guys,